क्या चर्चा होगी?
देखिए, मौजूदा गर्मी का जिस तरीके से एक कहर बरपा रहा है, उम्मीद से परे। कोई भी चीज़ें अचानक आती है तो कई समस्याएं उत्पन्न होती है। आप कोरोना को ही लेके देख लीजिए, अचानक आया, कितनी अस्त व्यस्त हुई पूरे देश, पूरा दुनिया अस्त व्यस्त हुआ। चाहे आप कितनी भी तैयारी करें, अचानक कभी कभी ऐसी परिस्थिति उत्पन्न होती है जहां ये समस्या सबको झेलना पड़ता है। आज मैं सिर्फ ही नहीं बल्कि लगातार इस चीज़ पर नज़र रखता हूँ। यहाँ भी समस्या है और भी राज्यों में समस्या है। मशीनें वर्तमान वातावरण में बहुत लोड लेके चल नहीं पा रहा, उसको भी समय, उसको भी रेस्ट देने की ज़रूरत पड़ती है। नहीं तो दो दो घंटे का समस्या होता है, अगर हम प्लांटों के साथ जोर ज़बरदस्ती करते हैं तो महीनों की समस्या हो सकती है। ये तो तकनीकी विषय है। और जहाँ तक बिजली की उपलब्धता है वो भी पूरे देश में कमी है। आप बाजार में भी बिजली की खरीद नहीं कर पाते हैं क्राइसिस की वजह से। इसलिए हम लोगों ने आज विभाग को और अतिरिक्त पैसे उपलब्ध करा दिए हैं ताकि पहले से ही जो कंपटीशन का बिजली खरीद में है उसे पहले हिस्सा लेकर अपनी आपूर्ति पूरी करें।
और मुझे लगता है ये समस्या का समाधान काफ़ी हद तक समाधान हो जाएगा।
सर, रेट भी क्या सेंट्रल गवर्नमेंट ज़्यादा ले रही है झारखंड गवर्नमेंट से, मतलब ज़्यादा कीमत पे बिजली दे रही है?
सर बारह रुपये जनरली बिजली है, लेकिन क्या खरीद पे महंगी पड़ रही है?
देखिए, कई विषय हैं, अब उन सब विषयों पर विभाग बहुत विस्तृत रूप से बता सकता है आपको। अगर आप देखें कहीं बारह रुपया है तो कभी कभी तो बीस रुपये तक
पीक आवर।
हाँ, जा रही है।
भी सरकार ने खरीदा है, और कभी कभी बिजली खरीद कर उसका उपयोगिता भी नहीं होती है तो वो भी वेस्टेज ऑफ मनी है। तो इस सब चीज़ों को बैलेंस बनाने के लिए और इन सब चीज़ को ध्यान में रखते हुए चीज़ें आगे बढ़ती हैं। और अभी वर्तमान डिमांड के तहत रात में अचानक डिमांड बढ़ जाता है, दिन में डिमांड घट जाती है, पता चला कि किसी समय में अचानक डिमांड बढ़ जाती है। ये बहुत थोड़ा फ्लक्चुएटेड स्थिति है आज के गर्मी के वक्त में। और इस विषय पर विभाग ने चारों तरफ बिजली की उपलब्धता सुनिश्चित करने के लिए काम प्रारंभ कर दिया है।
अपने राज्य से जुड़ी हर ताजा खबरों के लिए आप हमें सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन बटन दबाना ना भूलें।